खबर एक, Chhattisgarh CRPF फायरिंग। सुकमा के CRPF कैंप में फायरिंग। जवान ने अपने ही साथियों पर बरसाई गोलियां। ABP न्यूज़। खबर दो, सात दशमलव पाँच मिलियन यूरो का कमीशन फर्जी बिल। फ्रांस में राफेल डील पर नया खुलासा। Aaj Tak। खबर तीन, छठ पूजा। यमुना नदी में जहरीले झाग के बीच स्नान को मजबूर हुई महिलाएं। वीडियो देख सिहर जाएंगे NDTV India. खबर चार, Tamil Nadu rains. मूसलाधार बारिश ने तोड़े रिकॉर्ड। तमिलनाडु में हर तरफ तबाही, स्कूल-कॉलेज बंद। देखें तस्वीरें Navbharat Times. खबर पाँच, मानहानि केसः समीर वानखेड़े के पिता की याचिका पर बॉम्बे HC ने नवाब मलिक से जवाब मांगा। News18 हिंदी। खबर छह, पेट्रोल डीजल पर सबसे ज्यादा टैक्स वसूलता है राजस्थान। जाने कहां है सबसे कम VAT Hindustan. खबर सात, क्या पीएम मोदी की राह पर हैं योगी? दो दशक पहले नरेंद्र मोदी ने भी रखा था राजनीतिक प्रस्ताव। क्या है मायने Navbharat Times. खबर आठ, चौरानवे साल के हुए आडवाणी। पीएम मोदी और अमित शाह ने घर जाकर दी जन्मदिन की बधाई। India TV हिंदी। खबर नौ, राष्ट्रपति भवन में 119 लोगों को मिला पद्म अवार्ड। जापान के पूर्व पीएम शिंजो आबे को दिया गया पद्म विभूषण। Aaj Tak। खबर दस, यूपी कैराना में गरजे सीएम योगी। बोले किसी अपराधी ने दुस्साहस किया तो दूसरे लोग भेज देंगे। Amar Ujala Amar Ujala automatically generated.